हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 10वीं हिंदी विशिष्ट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके अभी टेस्ट या जो सिक्स मंथली एग्जाम है उसमें आ सकते हैं बच्चों। और यदि आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, यदि हिंदी के कुछ भी आपने याद नहीं करे हैं तो भी आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला जो पाठ है आपके जो अभी सिक्स मंथली में ये पाठों के प्रश्नोत्तर आएंगे। तो जो पहला पाठ है, पद में मीठे फल का आनंद लेने वाला कौन है? ठीक है, पद में मीठे फल का आनंद लेने वाला कौन है? तो पद में मीठे फल का आनंद लेने वाला गूंगा व्यक्ति है। ठीक है, गूंगा व्यक्ति है। तो क्योंकि अति लघुत्तरीय है, अति लघुत्तरीय करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अति लघुत्तरीय क्वेश्चन अधिकतर आते हैं, ऑब्जेक्टिव में भी आ जाते हैं, आप आसानी से उसको याद भी कर सकते हो। तो पहला जो प्रश्न है, पद में मीठे फल, फल का आनंद लेने वाला कौन है? तो आप इसका उत्तर लिखोगे कि पद में मीठे फल का आनंद लेने वाला कौन है के स्थान पर लिख दोगे गूंगा व्यक्ति है। ठीक है, कौन के स्थान पर लिख दोगे गूंगा व्यक्ति है, और आखिरी में पूर्ण विराम। ठीक है, पूर्ण विराम लग जाएगा। अवगुणों पर ध्यान न देने के लिए सूरदास ने किससे प्रार्थना की है? तो यहाँ पे आ जाएगा सूरदास ने किससे प्रार्थना की है? ईश्वर से। ठीक है, या फिर श्री कृष्ण से भी लिखा जा सकता है। पारस में कौन सा गुण पाया जाता है? तो पारस में, पारस में लोहे को, लोहे को सोना बनाने का, लोहे को सोना बनाने का गुण पाया जाता है। ठीक है, पारस में कौन सा के स्थान पर आ जाएगा? लोहे को सोना बनाने का गुण पाया जाता है। अब जायसी के अनुसार संसार की सृष्टि किसने की है? तो जायसी वाली जो कविता है बच्चों, अब आपके कोर्स से हट जाने वाली है, लेकिन क्योंकि ये टेस्ट के पेपर हो सकता है पहले से आ गए हों, तो इसको हम कर लेते हैं अभी, और फिर अलग से एक वीडियो बनाएंगे कि आपका कौन-कौन सा कोर्स कम हो गया है। तो जायसी के अनुसार संसार की सृष्टि किसने की है? ईश्वर ने। किसने की है? ईश्वर ने ना। जायसी के अनुसार संसार की सृष्टि ईश्वर ने की है। ईश्वर ने रोगों को दूर करने के लिए मनुष्य को क्या दिया? तो ईश्वर ने रोगों को दूर करने के लिए मनुष्य को औषधियां दी, औषधियां दी। स्तुति खंड में जायसी ने कितने द्वीपों और भुवनों की चर्चा की? तो स्तुति खंड में जायसी ने, स्तुति खंड में जायसी ने सात द्वीपों और चौदह चौदह भुवनों की चर्चा की। चौदह नीचे लिख देते हैं, भुवनों की चर्चा की। जायसी ने किसका स्मरण करते हुए कथा लिखी है? तो ईश्वर का। ठीक है, ये आसान से उत्तर है, सबसे आसान उत्तर है। जायसी ने किसका स्मरण करते हुए कथा लिखी है? तो जायसी ने ईश्वर का स्मरण करते हुए कथा लिखी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होते हैं वो अति लघुत्तरीय होते हैं बच्चों। यदि आप अति लघुत्तरीय कर लोगे तो आपका लगभग बहुत सा कोर्स पूरा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो लघुत्तरीय क्वेश्चन है, लघुत्तरीय है, उसमें है सूरदास ने निर्गुण की अपेक्षा सगुण को श्रेयस्कर क्यों माना है, और कुब्जा कौन थी? ठीक है, कुब्जा कौन थी, उसका उद्धार कैसे हुआ? तो कुब्जा जो थी कृष्ण की दासी थी और उसका उद्धार श्री कृष्ण के द्वारा हुआ। ठीक है, आसान सा है। और गूंगा फल के स्वाद का अनुभव किस तरह करता है? तो गूंगा फल के स्वाद का अनुभव अपने अंदर ही अंदर कर पाता है, वह उसे बाहर अभिव्यक्त नहीं कर पाता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब हम अगले पाठ के देख लेते हैं। तो पाठ है वात्सल्य भाव। ठीक है, इसके प्रश्नोत्तर अति लघुत्तरीय बच्चों हम देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। सखी प्रातःकाल किसके द्वार पर जाती है? तो इसका उत्तर होगा सखी प्रातःकाल अवधेश के द्वार पर जाती है, और आप अवधेश के स्थान पर राजा दशरथ भी लिख सकते हो। ठीक है, एक ही बात है। सखी प्रातःकाल अवधेश के द्वार पर जाती है। बालक राम किस वस्तु को मांगने का हट करते हैं? तो बालक राम जो है चंद्रमा को मांगने का हट करते हैं। बच्चे की आंखों की तुलना किससे की गई है? तो बच्चे की आंखों की तुलना तितली के पंखों से की गई है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी के मन मंदिर में सदैव कौन विहार करता रहता है? तो तुलसीदास जी के मन मंदिर में सदैव अवधेश के चारों बालक, ठीक है, अवधेश के चारों बालक विहार करते रहते हैं। अगला प्रश्न है, ईश्वर ने रोगों को दूर करने के लिए मनुष्य को क्या दिया है? तो ये प्रश्न अगले पाठ में भी था, पिछले वाले में भी था। तो ईश्वर ने रोगों को दूर करने के लिए मनुष्य को औषधियां दी है। तो ये इसके अति लघुत्तरीय वाले हैं। और इसमें जो लघुत्तरीय में है, सखी ठगी सी क्यों रह गई? ठीक है, सखी ठगी सी क्यों रह गई? तो क्यों रह गई थी सखी ठगी सी रह गई थी? क्योंकि श्री राम के मुख की जो सुंदरता देखकर, उनकी जो सुंदरता देखकर सखी ठगी सी रह गई थी। और जो दूसरा प्रश्न है, माताएं बालक राम की कौन सी चेष्टाओं से प्रसन्न होती है? तो इसका उत्तर होगा, बालक राम कभी तो चंद्रमा को मांगने की हट करते हैं, कभी अपना ही प्रतिबिंब देखकर डर जाते हैं, कभी ताली बजाकर नाचने लगते हैं। इस प्रकार की चेष्टाओं को देखकर माताएं प्रसन्न होती है। और उसके बाद जो है बच्चे के रेशमी बालों को कवि अपनी हथेलियों से क्यों स्पर्श नहीं करना चाहता, ये पार्ट जो है आपके कोर्स से वैसे तो हट गया, लेकिन हो सकता टेस्ट में आ जाए, इसलिए आपको कर लेना चाहिए, है ना। बच्चे के रेशमी बालों को कभी अपनी हथेलियों से इसलिए स्पर्श नहीं करना चाहता है क्योंकि उसे लगता है कि उसकी हथेलियां जो कि दुनिया के काम करते हुए बहुत ही रुखी सुखी हो गई है, उसमें बिवाइयाँ पड़ गई है, उसमें फंसकर बच्चे का कोई रेशमी बाल अर्थात कोई रंगीन सपना टूट न जाए। ठीक है, अगला जो पाठ है अगला जो पाठ है इसके क्वेश्चन आंसर हम देख लेते हैं। पेज नंबर तीस पर है आपके, श्री कृष्ण के हृदय पर किसकी माला शोभा पा रही है। ठीक है, पेज नंबर तीस पर जो है इसके क्वेश्चन आंसर अति लघुत्तरी हम देख लेते हैं बच्चों। श्री कृष्ण के हृदय पर किसकी माला शोभा पा रही है, तो गुंजनू की माला, गुंजनू की माला शोभा पा रही है। गोपाल की आकृति कैसी है, तो गोपाल की आकृति मकराकृति है। ठीक है, मकराकृति है। श्रद्धा का गायन स्वर किस तरह का है, तो श्रद्धा का गायन स्वर मधुकरी के समान है, मधुकरी के समान है। मधुर विश्रांत और एकांत जगत का सुलझा हुआ रहस्य संबोधन किसके लिए है, तो यह संबोधन जो था वह मनु के लिए था। ठीक है, मनु के लिए था। माथे पर लगे टीके की तुलना किससे की गई है, माथे पर लगे टीके की तुलना सूरज से की गई है। तो इसके उत्तर थे अति लघुत्तरी वाले, और जो इसमें लघु वाले हैं उसमें से भी एक दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। गोपाल के गले में पड़ी गुंजों की माला की तुलना किससे की गई है, तो गोपाल के गले में पड़ी गुंजों की माला की तुलना जंगल की आंख से की गई है। किससे की गई थी? जंगल की आंख से की गई थी। श्री कृष्ण के ललाट पर टीके की समानता किससे की गई है, तो ललाट पर जो टीका था उसकी तुलना सूरज से की गई। उनका मुख जो है चंद्रमा है और उस पर लगा जो टीका वह सूरज के समान चमक रहा है। और मनु को हर्ष मिश्रित झटका सा क्यों लगा? मनु को हर्ष मिश्रित झटका सा इसलिए लगा था क्योंकि मनु को ऐसा लगा था कि इस निर्जन स्थान पर वह अकेले रह गए हैं, और जब उन्होंने श्रद्धा का गायन स्वर सुना तो उन्हें हर्ष मिश्रित झटका सा लगा कि मेरे अलावा भी यहाँ कोई और है। तो इस प्रकार से हमने ये कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर लिए और सबसे अधिक इम्पोर्टेंट होते हैं अति लघुत्तरी बच्चों, ये आप सबसे पहले कर लेना।